हाय फ्रेंड्स, आज हम आपको acanthosis nigricans के बारे में बताएंगे कि ये किन किन में होता है और इसे इससे कैसे हम बच सकते हैं। ये हमारे पास जो पेशेंट है ये acanthosis nigricans के ट्रीटमेंट के लिए आए हैं। तो acanthosis nigricans में आपने देखा होगा कि ये जो वेलवेटी थिकनेस हो जाती है और ब्लैकनेस आ जाती है गर्दन पे, ये यूजली जो पेशेंट ओबीज होते हैं, ओवरवेट होते हैं, उनमें ये मिलता है। जो भी हमारे बॉडी के के फोल्ड्स हैं, जैसे कि हमारा एक्सिला या फिर ग्रॉइन रीजन है, जहाँ पे दो अपोजिंग सरफेस मिलते हैं, वहाँ पे ये इस टाइप का thickening आ जाता है। और ये फिर हमें लगता है कि ये मैल है और हम इसको रगड़ते हैं और रगड़ने के बाद भी ये साफ नहीं होता है। तो इसका मतलब है कि आप ओवरवेट होने की वजह से आपकी बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाता है, जिसकी वजह से ये वाली ग्रोथ और ये पिगमेंटेशन आ जाती है। ये यूजुअली हमें गर्दन पे मिलती है ओबीज के, या फिर फोरहेड पे भी मिलती है और face पे भी आ जाती है। और जो भी सरफेसेस हमारे दो हिस्से मिलते हैं, जैसे बाजू हो गया, बगल होगी, एक्सिला जिसे बोलते हैं, और नीचे ग्रॉइन रीजन जो होता है, हमारे knuckles भी इसमें ब्लैक हो जाते हैं। आप कभी भी देखिएगा तो इन पेशेंट्स को हम बोलते हैं कि अपना वेट कम कीजिए तो ये खुद ब खुद चली जाएगी। और इसके अलावा acanthosis nigricans का ट्रीटमेंट भी अवेलेबल है, जिसमें कुछ एक कैप्सूल्स हम देते हैं जिससे कि बॉडी का मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होता है और इसकी पिगमेंटेशन कम होती है। और इसके अलावा हम इसमें laser ट्रीटमेंट और केमिकल पील्स भी कर सकते हैं टू have faster results. और इन पेशेंट को हम हमेशा बोलते हैं कि इन्हें इन्हें अपना इन्वेस्टिगेशन करवानी चाहिए, किसकी, अपनी शुगर की जांच नियमित तौर पे ये करवाएं रेगुलर इंटरवल्स पे, और थायराइड की जांच करवाएं, और सीरम इंसुलिन भी इनमें फास्टिंग और पोस्ट प्रेंडियल खाना खाने के बाद करवाना चाहिए। उससे हम हमें अर्ली डायबिटीज़ का डिटेक्शन में मदद मिलती है। और इनके अलावा हम पेशेंट को ये भी बोलते हैं कि जिनमें ये होता है वो प्री मतलब आगे चल के उनमें डायबिटीज़ होने के आसार बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए हम पेशेंट को बोलते हैं कि वो अपना वेट कम करे और अपनी जांच जो भी लैब इन्वेस्टिगेशंस मैंने बोला है वो नियमित तौर पे करवाए और अपने डॉक्टर के संपर्क में रहे। धन्यवाद दोस्तों।